दोस्तों, दूध बेचने का बिजनेस ग्रो करना कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि ये किसी वेबसाइट पर लगी सेल जैसा नहीं है कि आपने डिस्काउंट दिया और ग्राहक आपके ब्रांड की तरफ खींचे चले आएंगे, बल्कि इसमें आपको लोगों को यह भरोसा दिलाना होगा कि क्वालिटी वाइज आपका प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल बाकी प्रोडक्ट से अच्छा है। और तो और आप ये भी जानते हैं कि मार्केट में पैर जमाए बैठी कंपनीज को बीट करना आसान तो बिल्कुल भी नहीं है, है ना? तो दोस्तों, अब सवाल ये आता है कि आखिरकार मिल्क मार्केट में जब दूध वाला जैसे स्टार्टअप्स फेल हो गए तो फिर country delight के पास ऐसी कौन सी जादू की छड़ी थी, ऐसा कौन सा जिन था जो इन्होंने अपने दूध के बिजनेस को बढ़ाकर एक हजार करोड़ कर दिया। ऐसा भी नहीं है कि country delight ने अपने प्रोडक्ट सस्ते में बेचे। जहां एक तरफ अमूल का पाँच सौ ग्राम का पैकेट साढ़े सत्ताईस रुपए में आता है, country delight अपना पाँच सौ ग्राम का दूध तिरालीस रुपए में बेचता है, लेकिन इसके बावजूद लोग इसे लेते हैं। और यही वजह है कि दो हज़ार बीस इक्कीस में इनका रेवेन्यू लास्ट ईयर से वन पॉइंट एट टाइम्स बढ़कर तीन सौ इक्कीस करोड़ हो गया और दो हज़ार बाईस के एंड तक इनका दो साल का रेवेन्यू एक हज़ार करोड़ तक जा सकता है, जो कि मिल्क डिलीवरी के बिजनेस में एक बड़ा अमाउंट। तो जानते हैं आखिर country delight ने कैसे किया ये सब। आई I am Indore के दो युवकों चक्रधर गाड़े और नितिन कौशल ने जब देखा कि मार्केट में ग्राहकों को अच्छी क्वालिटी का दूध उपलब्ध नहीं होता है और मार्केट में मौजूद कंपनियां भी इस प्रॉब्लम की ओर कम ही ध्यान दे रही हैं, तो उन्होंने साल दो हज़ार तेरह में direct to consumer milk brand बनाने का सोचा और country delight को शुरू किया। ये ब्रांड दूध और नेचुरल फूड एसेंशियल आइटम्स को किसानों से लेकर सीधे ग्राहक के घर तक पहुंचाती है। लेकिन इन दोनों को दूध के बारे में कोई नॉलेज तो थी नहीं और इसीलिए इन्होंने डायरेक्ट कंज्यूमर से बात करके उनकी जरूरतों को समझने की कोशिश की। उनका यही स्टेप बाद में उनकी पॉपुलैरिटी का रीजन भी बना, क्योंकि उन्हें पता था कि आखिर में उनके कंज्यूमर्स उनसे क्या चाहते हैं। उन्होंने सबसे पहले पचास दुधारू जानवरों के साथ बिजनेस की शुरुआत की और धीरे धीरे आसपास के लोगों से इस बिजनेस के तौर तरीकों को सीखा। दो हज़ार तेरह के एंड तक आते आते वो डेली दो सौ लीटर दूध बेचने लगे थे। इसके बाद इस आंकड़े को पांच हज़ार लीटर डेली के टारगेट में पहुंचाने में उन्हें छह साल लगे। हालांकि स्टार्टिंग में उन्हें काफी नुकसान भी हुआ, बट उन्होंने इसकी वजह को समझा और जरूरी चेंजेस भी किए। जैसे उन्होंने किसानों से दूध लेकर इसकी क्वालिटी चेक करने के बाद ही कंज्यूमर तक डिलीवर करने का फैसला किया और इसके अलावा उन्होंने डिलीवरी के लिए अपनी सप्लाई चेन में भी इंप्रूवमेंट की और धीरे धीरे अपनी गलतियों से सीखते और उन्हें सुधारते हुए country delight ने अगले तीन साल में अपने बिजनेस को दस गुना बढ़ा लिया। करंटली ये कंपनी देश के पंद्रह शहरों में अस्सी लाख से भी ज्यादा लोगों को हर महीने दूध और ग्रोसरी सप्लाई कर रही है। कंपनी के को फाउंडर चक्रधर का कहना है कि उनका आगे का प्लान अपने फार्मर्स के नेटवर्क को बढ़ाना और अपने प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को इंक्रीज करना है। अगर मिल्क मार्केट में बाकी बिजनेसेस की बात करें तो या तो वो सिर्फ एक रीजनल ब्रांड बनकर रह जाते हैं या फिर उन्हें मार्केट ही छोड़ना पड़ जाता है। लेकिन country delight ने इस बात को समझा कि यहाँ सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कस्टमर का भरोसा जीतना और उन्हें क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड करना, और उन्होंने इसी पर काम किया। उन्होंने अपने प्रोडक्ट्स के साथ कंज्यूमर्स को एक क्वालिटी टेस्टिंग किट भेजनी शुरू की जिससे वो दूध की प्योरिटी चेक कर सकते थे। और यही वजह रही कि कंज्यूमर्स अमूल और मदर डेयरी जैसे पुराने ब्रांड्स को छोड़कर country delight पर स्विच करने लगे। पिछले सालों में कंपनी ने मार्केटिंग पर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया, क्योंकि उन्हें पता है कि मिल्क एक ऐसा बिजनेस है जिसमें अगर एक बार कंज्यूमर्स को आप पर भरोसा हो गया तो जल्दी वो ब्रांड स्विच नहीं करते। अभी तक country delight सिर्फ डेयरी बिजनेस ही कर रही थी, लेकिन अब उन्होंने ग्रोसरी के बिजनेस में भी एंटर किया है। लेकिन ये मार्केट दूध से बिल्कुल अलग है। देखते हैं यहाँ country delight का सिक्का चल पाता है या फिर नहीं। वैसे दोस्तों, country delight की तरह बालाजी वेफर्स ने भी कंज्यूमर्स के लिए खास जगह बनाई है। तो अगर आप बालाजी वेफर्स की सक्सेस स्टोरी जानना चाहते हैं तो इस वाली वीडियो को अभी देखिए। country delight की बिजनेस स्ट्रैटेजी के बारे में आपका क्या कहना है, कॉमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।